Hello students, welcome to Amar Tuition Classes. आज हम Integration में क्वेश्चन नंबर 26 करेंगे। हो सकता है आपके बुक का एडिशन अलग हो तो आपके बुक में यही क्वेश्चन 24 दिया हुआ हो। सो आप क्वेश्चन देख के नंबर फाइंड आउट कर लीजिए और जो भी आपके बुक का नंबर है वो आप लिखेंगे। नाउ यहाँ पर Integration में दिया हुआ है, दो वैल्यू दी हुई है, 2 और 4। लोअर साइड वैल्यू है 2, अपर साइड वैल्यू है 4। तो इसे हम रीड करेंगे integration from 2 to 4 3x minus 2 whole square into dx। अब इसे सॉल्व कैसे करेंगे वो देखो। Integration 2 to 4 into, अब 3 माइनस 2 होल स्क्वायर क्या होता है, तो ये पहले भी हमने किया है। A minus b whole square क्या लिखते हैं हम, ये रहा a minus b whole square, तो वैल्यू क्या होती है, a square minus 2ab, minus है तो माइनस लिखेंगे, प्लस है तो प्लस लिखेंगे और पीछे लिखेंगे प्लस बी स्क्वायर। तो सेम हमें यहाँ करना है। पहले हमें a square that means first value का स्क्वायर करना है, तो वो हो जाएगा 9x square minus 2 into 3x into 2। So 2 into 3x into 2 हो जाएगा, so 2 into 3 6, 6 into 2 12, 12x। पीछे हमेशा प्लस वैल्यू आती है। अब b का स्क्वायर करना है, b की वैल्यू की जगह है 2, सो 2 का स्क्वायर क्या होगा, 4 इंटू dx। पहले हमने a square किया, लास्ट में हमने b square किया और यहाँ पर 2ab, so 2 into 3x into 2। अब हमें इसका Integration करना है। सो Integration के लिए पहले पहले नंबर लिखा जाता है। अब इस स्टेप को ध्यान से समझना। पहले number 9, then integration, then x की value x square into dx। Integration को मल्टीप्लाई किया, dx को मल्टीप्लाई किया, सो पहले number, then integration, then x की value, then dx। But integration में हमें 2 to 4 हर एक में लिखते रहना पड़ेगा। फिर माइनस साइन है तो minus, then number 12, integration x की वैल्यू इंटू dx और Integration में 2 to 4।
फिर प्लस साइन है तो प्लस नंबर 4, Integration कुछ भी नहीं है तो 1 इंटू dx और Integration में हम लिखेंगे 2 to 4। ये हमें 2 to 4 लिखते रहना है। अब हम इसका Integration कर रहे हैं तो Integration होगा 9। अब x का Integration क्या होगा, ध्यान से समझना इस स्टेप को, मैं फिर से बता रहा हूँ। 9, अब x का Integration x square है तो x raise to n का Integration क्या होता है, so x raise to 2 plus 1 power में 1 plus x raise to n plus 1 वाला फॉर्मूला अप्लाई कर रहा हूँ और divide by 2 plus 1 minus 12, x raise to 1 है so x raise to 1 plus 1 divide by 1 plus 1 plus 4। अब 1 है, कोई भी नंबर है तो उसका Integration होगा x। अब यहाँ पर ये जो 2 to 4 दिया हुआ है ना, तो ऐसा दिया हुआ है तो हमें यहाँ पर ब्रैकेट लिखना है और इस ब्रैकेट में यहाँ पर अब 2 to 4 लिखेंगे, फ्रॉम 2 to 4। इसका यूज़ क्या होगा ये मैं आपको आगे एक्सप्लेन कर रहा हूँ। So now 9 x raise to 3 divide by 3 minus 12 x square divide by 2 plus 4x bracket over from 2 to 4। So x के पावर में 3 डिवाइड बाय 3, x के पावर में 2 divide by 2 plus 4x and लिखेंगे फ्रॉम 2 to 4। अब हमें आगे क्या करना है, अगर कुछ कैंसिल हो रहा है करके देखें। सो कैंसिल में 9/3 है, सो 3 1 ज़ा 3 3 ज़ा, तो यहाँ पर हो जाएगा 3x cube minus 12/2 6x square plus 4x and 2 to 4। अब आगे का स्टेप जो है वो न्यू आ रहा है आपके लिए। अब ये जो इक्वेशन आई है, इस इक्वेशन में x की वैल्यू एक बार 4 रखेंगे और दूसरी बार 2 रखेंगे। ध्यान से समझना मेरी वर्डिंग्स को। x की वैल्यू एक बार 4 रखेंगे, दूसरी बार 2 रखेंगे और 4 में से 2 माइनस करेंगे। कैसे, देखिए यहाँ पर अब मैं x की वैल्यू पहले 4 रख रहा हूँ इस इक्वेशन में। ये जो इक्वेशन है 3x³ minus 6x² plus 4x, इसमें x की वैल्यू पहले 4 रख रहा हूँ। सो जहाँ भी x होगा मैं 4 रखूँगा। ओके, सो 3 x की वैल्यू मैंने 4 रखी, क्यूब माइनस 6 x की वैल्यू मैंने 4 रखी, स्क्वायर प्लस 4 x की वैल्यू 4 रख दी और ये ब्रैकेट पूरा कर दिया। सो x की जगह 4 रखा, यहाँ पर भी x की जगह 4 रखा और यहाँ पर भी x की जगह मैंने वैल्यू 4 रख दी। अब उसमें से मुझे माइनस करना है सेम, फिर से सेम इक्वेशन। अब x की वैल्यू मैं 2 रखूंगा, तो यहाँ पर फिर से देखिए आप 3, अब x की वैल्यू मैं 2 रखूंगा, 2 क्यूब माइनस 6 x की जगह 2 स्क्वायर प्लस 4 x की जगह 2 ब्रैकेट ओवर। सो पहले x की जगह 4 रख दिया, 4 क्यूब 4 स्क्वायर 4, और फिर x की जगह 2 रख दिया, सो 2 क्यूब 2 स्क्वायर एंड 2। अब हम इसकी वैल्यू कैलकुलेट कर सकते हैं, क्या होगी इसकी वैल्यू, आइए देखते हैं। 4 क्यूब, अब 4 क्यूब का वैल्यू क्या होता है 64, एंड 64 इंटू 3 करेंगे तो वैल्यू आ जाएगी 192 minus 4 square 16 and 16 into 6 96 plus 4 into 4 16 bracket close minus now 2 cube, तो 2 क्यूब का वैल्यू क्या होता है 8, 8 into 3 24, 2 square, 2 square की वैल्यू क्या होती है 4, 4 into 6 24, 2 into 4 8। अब हम दोनों ब्रैकेट्स ओपन कर देंगे और ब्रैकेट ओपन करेंगे तो वैल्यू क्या हो जाएगी 192 माइनस 96 प्लस 16। अब अगर मैं ये ब्रैकेट ओपन कर रहा हूँ और बाहर माइनस साइन है तो अंदर के सभी साइन चेंज हो जाएंगे। सो ये प्लस 24 है तो ये हो जाएगा माइनस 24, और ये माइनस 24 है तो ये हो जाएगा प्लस 24, और ये प्लस 8 है तो ये हो जाएगा माइनस 8। जब भी ब्रैकेट के बाहर माइनस साइन होता है तो अंदर की जो वैल्यूज़ होती हैं उनका साइन चेंज हो जाता है। सो अब हम वैल्यू देख लेते हैं। सो 192 minus 96 plus 16 minus 24 plus 24 minus 8। तो ये आंसर आया 104। ये हमारा फाइनल आंसर हो गया 104। तो आइए देखते हैं, ये रहा क्वेश्चन 26 में आंसर 104। सो अब इस समय न्यू पॉइंट क्या था, तो इस समय आपको Integration का एक लोअर वैल्यू दिया हुआ था, एक हायर वैल्यू दिया हुआ था 2 to 4। सो पहले हमने इस इक्वेशन का Integration किया। Integration करने के बाद ये जो वैल्यू है 2 to 4 हमने इसे ब्रैकेट में लिख दिया, और फिर इस ब्रैकेट को ओपन कैसे किया गया, तो इसी इक्वेशन का एक बार x का वैल्यू 4 रखा। यहाँ पर देखिए जहाँ जहाँ x की वैल्यू है वहाँ मैंने 4 रखा, और दूसरी बार जहाँ जहाँ x है वहाँ 2 रखा, बीच में माइनस साइन। हायर वैल्यू में से लोअर वैल्यू को माइनस कर दिया। सो हायर में से लोअर वैल्यू माइनस किया तो फाइनल आंसर हमारा आ गया 104। सो स्टूडेंट्स ये आप नोट डाउन कर लीजिए, यहाँ पर ये आपका फर्स्ट पेज है और ये आपका सेकंड पेज है। सो ये लेक्चर यहाँ ही पूरा करते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में न्यू सम के साथ।